नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे अधिशासी अधिकारी की। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड गाइडेंस आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। दोस्तों, कमेंट किया है ऋषिराज जी ने और कहते हैं कि कुछ समय पहले जो ईओ की वैकेंसी के बारे में बताया था, उसमें ओ लेवल फॉर्म फिल करते समय होना चाहिए या जो दो साल का प्रोविजन पीरियड होता है उसमें क्लियर करना है। बात चल रही है यहाँ पर दोस्तों नगर पंचायत के अधिशासी अधिकारी के, क्योंकि अधिशासी अधिकारी भी जो है वो कई प्रकार के होते हैं। तो अगर हम नगर पंचायत की बात करें दोस्तों, जो कि लोअर सबॉर्डिनेट के थ्रू रिक्रूटमेंट जिसकी होती है और 2800 ग्रेड पे होता है, क्वालिफिकेशन जो है वो साधारण स्नातक है। मगर बात ओ लेवल की करें तो दोस्तों अभी तक कोई नियमावली में इसकी चेंज तो हुआ नहीं है, जो रिक्रूटमेंट रूल्स होते हैं उसमें कोई चेंजेस नहीं है। तो अभी के जो वर्तमान रूल हैं उसके हिसाब से आपको दो साल के अंदर, यानी कि जो आपका प्रोविजन पीरियड है उसके अंदर आपको ओ लेवल क्लियर करना होगा। ये नहीं कहा गया है कि आपको फॉर्म का आवेदन करते समय आपके पास ओ लेवल होना चाहिए। मान लीजिए यदि आप दो साल में भी क्लियर नहीं कर पाते हैं ओ लेवल, तो आपका जो प्रोविजन पीरियड है उसे बढ़ा दिया जाएगा जब तक कि आप उसे क्लियर ना कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अभी तक के जो रूल हैं उसके अनुसार ये है, क्योंकि आने वाले समय में जिस हिसाब से जो डाटा कलेक्ट किया जा रहा है उसमें अधिशासी अधिकारी के भी काफ़ी पद हैं। और बीच में तो खबर ये भी आई थी कि इन्हें जो है प्रतिनियुक्ति से भर्ती किया जाएगा, यानी कि डेपुटेशन से भर्ती किया जाएगा। मगर जब स्टूडेंट का जो आंदोलन चला उसके बाद से ये बात निकल के आ रही है कि ये सब चीज़ें जो हैं वो सीधी भर्ती के थ्रू इनका रिक्रूटमेंट होगा। ठीक है दोस्तों, और यदि आपकी भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, क्योंकि अब मैं कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के जो डाउट्स हैं उन पे वीडियो बनाई जाए, जो न्यूज़ आती हैं उन पे थोड़ी कम वीडियो बनाई जाए। आप क्या चाहते हैं कि किस तरीके की वीडियो ज़्यादा बनाई जाए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और यदि आप की भी कोई क्वेरी है और कोई अर्जेंट क्वेरी है जिससे रिलेटेड आप मुझसे फ़ोन पे बात करना चाहते हैं तो उसका तरीका भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप मुझसे फ़ोन पे ही बात कर सकते हैं। और दोस्तों, हमने अभी तक अपने चैनल पर जितने भी मॉक टेस्ट कराए हैं, history, geography, polity, UP special, उन सभी के पीडीएफ प्रीति मैडम ने तैयार कर दिए हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सभी के लिंक मिल जाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।